अस्सलाम वालेकुम, I am Bilal Saeed from MobileAreena YouTube channel. Viewers, आज की इस आफ्टर इफेक्ट ट्यूटोरियल में हम देखेंगे कि हम अपना ये वाला जो इंट्रो है जो इस वक्त यहाँ पर आपके सामने आ रहा है, ये कैसे तैयार कर सकते हैं अब अडोबी आफ्टर इफेक्ट्स के अंदर। क्या फ़ाइनल रिज़ल्ट होगा, इस तरह से, इस तरह से, और फिर वापस आएगा ऊपर और इसके बाद ये डिसअपियर होगा। एक बार और देख लीजिएगा, ये इस तरह से आ जाएगा और फिर वापस ये वाली चीज़ रिवर्स ऑर्डर में हमारे पास आ जाएगी। लेते हैं यहाँ पर न्यू कंपोजिशन। मेरे पास साइज़ है उन्नीस बीस ज़रब दस अस्सी, ड्यूरेशन है इसकी दस सेकंड, बैकग्राउंड कलर ब्लैक है। ओके करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम ले लेंगे राइट क्लिक करके न्यू में आएंगे और एक सॉलिड ले लेंगे। सॉलिड लेंगे इसी ब्लैक कलर का, ऐसे इसको रख लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आ जाएंगे टेक्स्ट के ऊपर, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर लिख लेंगे जो भी आपका टेक्स्ट है। मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ इस तरह से MobileAreena, और उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके इस तरह से हमने इसको ले लिया है। एंकर पॉइंट मेरा इस वक्त यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे आपने शॉर्टकट दबाना है alt control home, anchor point हमारा सेंटर पे चला गया है। इसके ऊपर क्लिक करके मैंने एस प्रेस किया है। इसके स्केल को हम थोड़ा सा इस तरह से इंक्रीज़ कर लेंगे। यहाँ पर अलाइन है, इसको हम इस तरह से सेंटर में ले आएंगे। अब यहाँ पर हमने आ जाना है इसके ऊपर, और ये जो एरो का निशान है इसको एक बार ऐसे करके दोबारा से खोलेंगे, एनिमेट के ऊपर क्लिक करेंगे और पोजीशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर इस तरह से ये आ चुका है। यहाँ पर ऐड पे क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टी में आएंगे और यहाँ पर ओपेसिटी पे क्लिक करेंगे। अब हमने यहाँ पर जो पोजीशन है उसको करना है सेवेंटी, वाई पोजीशन है और ये ओपेसिटी है इसको करना है ज़ीरो। इसके बाद आ जाएंगे यहाँ पर रेंज सेलेक्टर में क्लिक करेंगे, इस तरह से ऑफसेट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक की फ्रेम आ जाएगा। इसको ले आएंगे इस तरह से वन सेकंड के ऊपर और यहाँ पर इसको कर देंगे हम हंड्रेड। इस तरह करने के बाद जो हमारी एनिमेशन तैयार होगी वो कुछ इस तरह से तैयार हुई है। आप देखिए दोबारा से इसको मैंने स्पेस पर प्रेस किया है तो ये चीज़ आ चुकी है। दोबारा से करेंगे तो इस तरह से ये हमारी एनिमेशन बहुत मज़े की थोड़ी सी सेटिंग के साथ बन चुकी है। अब हमने आ जाना है वापस, इसको हम इस तरह से बंद कर देंगे, इसको भी बंद करेंगे। अब हमने इसके ऊपर क्लिक करना है, एनिमेट पे क्लिक करना है और एक बार फिर पोजीशन पे क्लिक करना है। एनिमेटेड टू यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब हमने आ जाना है तकरीबन यहाँ पर 0.5 सेकंड पे, पोजीशन को हमने कर देना है वाई पोजीशन 20 और यहाँ पर हमने इसको खोल लेना है रेंज सेलेक्टर को। यहाँ पर ऑफसेट है, इस पर क्लिक करेंगे, की फ्रेम ऐड हो जाएगा। अब हमने इसको यहाँ पर कर देना है माइनस हंड्रेड और हमने इसको ले आना है यहाँ से थोड़ा सा आगे तकरीबन 1.5 सेकंड पे और हमें इसको करेंगे यहाँ से ज़ीरो। अब आप देखिएगा कि क्या एनिमेशन बनी है। दोबारा से इसको प्ले करते हैं।
ये आप देख रहे हैं कि एक बार ये ऊपर आएगा और उसके बाद लेटर बाय लेटर ये नीचे आएगा। दोबारा से देखिएगा, एक बार और प्ले करते हैं, एक बार ऊपर आया, उसके बाद लेटर बाय लेटर नीचे आया है। अब थोड़ी सी सेटिंग और करेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे हम एडवांस में और यहाँ पर हमारे पास ये सेटिंग है इज़ हाई, इसको कर देंगे हंड्रेड, इसको भी कर देंगे हम इस तरह से हंड्रेड। अब आप देखिएगा क्या एनिमेशन बनी है, थोड़ी सी चेंजेस आई है। इस तरह करेंगे और ये स्मूथली जो है वो देखिएगा कि नीचे आना शुरू हुआ है ये चीज़। अब ये वाले जो हमारे लेटर हैं, हम चाहते हैं कि रैंडमली नीचे आएँ, तो ये हमारे पास है रैंडम ऑर्डर, इसको ऑफ को हम इस तरह से क्लिक करके ऑन कर देंगे। अब ये रैंडमली हमारे लेटर, अब देखिएगा ये रैंडमली हमारे नीचे आ रहे हैं। तो ये इस तरह से ये चीज़ फिर दोबारा से देख लेते हैं, एक बार ऊपर गया और रैंडमली ये नीचे आ गए। अब यहाँ पर हम आ जाएंगे, इसके ऊपर इस तरह यू प्रेस करेंगे, यू प्रेस करेंगे तो ये इस तरह से तमाम जो की फ्रेम है वो मिनिमाइज़ हो जाएंगे। अब हम एक और चीज़ करेंगे, फाइनल चीज़ क्या होगी, जब ये यहाँ पर आ जाएगा इसके बाद हम यहाँ पर एस दबाएंगे स्केल, इस पर की फ्रेम ऐड करेंगे, थोड़ा सा हम आगे चले जाएंगे और इसके जो स्केल है इसको हम थोड़ा सा छोटा करेंगे। तो ये काम करने के बाद इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे, एफ नाइन प्रेस करेंगे और यहाँ पर ये वाला दबाएंगे और यहाँ पर देख लेंगे स्पीड ग्राफ है, इस तरह से करके इसको कुछ ये वाली शेप दे देंगे और अब इसका रिज़ल्ट देखेंगे दोबारा से ये चीज़। अब हम वापस आ जाते हैं, इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यू प्रेस करते हैं। अब ये जो हमारे ये वाले की फ्रेम्स हैं इनको सेलेक्ट किया है, एफ नाइन प्रेस किया है, ग्राफ में आ गए हैं। इनको भी हम थोड़ा सा बहुत मज़े का कर देते हैं ताकि ये भी इसमें जो लुक है वो बहुत खूबसूरत सी हमारे पास आ जाए। शुरू में स्लो और एंड पे तेज़, तो इस तरह किया है। दोबारा से रिज़ल्ट को देखेंगे ये चीज़, तो इसको थोड़ा सा ऐसे करते हैं और इसको थोड़ा सा ऐसे करते हैं, तो अब देखिएगा रिज़ल्ट, ये चीज़ बहुत खूबसूरत चीज़ हमारे पास बन चुकी है। ये चीज़ आप अपनी वीडियोस में, यूट्यूब में इंट्रो के लिए, अपने नाम और अपने चैनल के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको करते हैं इस तरह से, यू प्रेस किया है। अब हमने यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट डी प्रेस किया है और ये चीज़ जो हमारी बन गई है इस तरह से, इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। इसके ऊपर क्लिक करते हैं, कंट्रोल डी प्रेस करते हैं, डुप्लीकेट हुई है, थोड़ा सा इसको हम यहाँ पर ले आएंगे और इस पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर टाइम और यहाँ पर टाइम रिवर्स लेयर। तो अब जब देखिएगा क्या हुआ है, सबसे पहले ये चीज़ इस तरह से आ जाएगी, ये चीज़ अब ये रिवर्स ऑर्डर में वापस इस तरह और इस तरह ये गायब हो जाएगी। तो ये बहुत मज़े की चीज़ हमारी बन चुकी है। व्यूअर्स, उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल MobileAreena को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। It is Bilal Saeed signing off. अल्लाह हाफिज़।